हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका exampur परिवार में। हम हैं exampur कलम से क्रांति, मैं विकास आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur में। तो चलिए आज की क्लास हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग का चल रहा था परसेंटेज क्लास। परसेंटेज का एक क्लास मैंने ले लिया था, उसमें बिल्कुल बेसिक चीज़ें मैंने बताई थी, परसेंटेज को कैसे फ्रैक्शन में चेंज करते हैं, परसेंटेज का क्या मतलब होता है और फ्रैक्शन को परसेंटेज में कैसे चेंज करते हैं। इतनी चीज़ें मैंने फर्स्ट क्लास में बता दी थी जो बिल्कुल बेसिक था। यानी अरिथमेटिक का तो जड़ आपका परसेंटेज है ही, लेकिन सारे मैथ्स का जड़ आप कह सकते हैं कि जो फर्स्ट क्लास हुआ था वो है आपका। जितना बेहतर आप परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज कर पाएंगे, इसी से रिलेटेड जो भी पाँच छः चैप्टर्स हैं उसको आप अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको मैंने बेसिक चीज़ें बता दी है। कल मैं लास्ट में क्वेश्चन बता रहा था, कल टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, नेट के प्रॉब्लम की वजह से वो क्वेश्चन हो नहीं पाया था। तो इसी क्वेश्चन से आज क्लास की शुरुआत करते हैं और इसके बाद आपके सामने क्लास आएगा, उस क्वेश्चन से आप क्लास को कंटिन्यू कीजिएगा। इस क्वेश्चन को मैं आपको एक बार बता दूं, कल मैं बता रहा था, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। देखिए कैसे बनाएंगे। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह से दो बटे तीन प्रतिशत जोड़ा जाए तो संख्या इक्कीस सौ बयालीस, चौदह सौ इक्कीस हो जाती है। तो संख्या कितनी हो जाती है? चौदह सौ इक्कीस हो जाती है। तो वह संख्या क्या है ये हमको बताना है। तो हम इसको दो तरीके से बना सकते हैं, एक्स मान के भी बना सकते हैं और विदाउट एक्स भी बना सकते हैं, ठीक है। अगर एक्स मान के बनाएंगे तो हम मानेंगे कि वह संख्या क्या है, तो वह संख्या आपका एक्स है। क्या मानेंगे? एक्स है। और एक्स का कितना परसेंट निकालेंगे, तो एक्स का निकालेंगे सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। और निकालने के बाद इस दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। जैसे जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो चौदह सौ इक्कीस हो जाएगा। तो यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन को बना सकते हैं। यहाँ पे ये मेथड भी आसान मेथड है, ठीक है, इसमें ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं है, एक लाइन का ये भी मेथड है, इसको भी आप इससे भी इस क्वेश्चन को जल्दी कर सकते हैं। लेकिन इस मेथड को आप फॉलो करेंगे तो जो मेथड मैं बनाने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ, उस मेथड को आप सीख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो इस मेथड को आप बिल्कुल ट्राई नहीं करेंगे। ये मेथड इस क्वेश्चन के लिए आसान है, लेकिन जैसे जैसे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट बदलते जाएगा ये मेथड कॉम्प्लिकेटेड होते जाएगा। तो इस मेथड को प्लीज़ आप ट्राई नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ पे क्लीन कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे उसको देखिए, मैंने आपको बताया था, चलिए मैं फिर से ही बता देता हूँ। अभी मैंने स्टार्टिंग नंबर क्या माना था, ओरिजिनल नंबर एक्स माना था। तो आप एक्स की जगह पे वाई भी मान सकते हैं, आप जेड भी मान सकते हैं, आप वन भी मान सकते हैं, टू भी मान सकते हैं, हंड्रेड भी मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। एक्स मानेंगे तो एक्स की वैल्यू निकालेंगे, वाई मानेंगे तो वाई की वैल्यू निकालेंगे, जेड मानेंगे तो जेड की, वन मानेंगे तो वन की, टू मानेंगे तो टू की, हंड्रेड मानेंगे तो हंड्रेड की वैल्यू निकालेंगे। आप कुछ भी मान सकते हैं। मानने का मतलब होता है कि आप कुछ भी मान लीजिए, जो आप मानते हैं उसी की वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है। तो रहा सवाल कैलकुलेशन आसान करने के लिए हमको जो मानना होगा उसको मानेंगे, ठीक है। तो मानने का कोई कंडीशन नहीं होता, कुछ भी मान लीजिएगा। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को करते हैं, कैसे करेंगे। तो जब भी परसेंटेज का क्वेश्चन आए या किसी भी चैप्टर का क्वेश्चन आए जिसमें परसेंटेज दिया हो, तो कोशिश कीजिए वहां से क्वेश्चन बनाने की, ठीक है।
तो यहाँ पे दिया हुआ परसेंटेज कितना, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट दिया हुआ। इसका फ्रैक्शन कितना होगा, तो एक बटे छः होगा। इसका फ्रैक्शन कितना होगा, एक बटे छः होगा। कल मैंने बताया था वन बाई क्या होगा, सिक्स होगा। अब मैंने ये भी बताया था कि नीचे वाले का इतना परसेंट ऊपर वाला नंबर होता है, यानी छः का सोलह से दो बटे तीन परसेंट क्या होगा, तो एक होगा। इतना समझ में आ गया। तो हमको क्या निकालना है, ओरिजिनल नंबर निकालना है। तो मैंने बोला था कुछ भी मानना हो, आपको कुछ भी मानना हो तो इस बाटा के नीचे में जो दिया हुआ है इसी को मान लीजिए कि यही आपका ओरिजिनल नंबर है, यही आपकी प्रारंभिक संख्या है, यही आपकी क्या है, तो प्रारंभिक संख्या है, प्रारंभिक संख्या इसी को हमने मान लिया, ठीक है। तो हमने छः को मान लिया प्रारंभिक संख्या, तो हमने छः प्रारंभिक संख्या माना है, माना है रियल में प्रारंभिक संख्या छः नहीं है, तो छः की जो रियल वैल्यू आएगी उसी को हम निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे छः माना तो जो भी ओरिजिनल नंबर होगा उसका इतना परसेंट इसमें जोड़ना है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो ओरिजिनल नंबर है उसका सोलह से दो बटे तीन परसेंट जोड़ा जाता है तो संख्या इतनी हो जाती है। तो इसका जब इतना परसेंट जोड़ेंगे तो इसका इतना परसेंट क्या है, वन है। वन जब इसमें जोड़ेंगे तो ये ओरिजिनल नंबर है, तो ये क्या हो जाएगा, फाइनल नंबर। और फाइनल नंबर कितना हो जाएगा, एक जुड़ के सात हो जाएगा। तो फाइनल नंबर सात हो गया। आप देखिए फाइनल को फाइनल से कंपेयर करेंगे तो सात की वैल्यू कितनी है, तो 1421 है। सात यूनिट की वैल्यू 1421, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, सात से डिवाइड करेंगे, सात दूनी चौदह और सात तिरका इक्कीस। तो सात आम का दाम इतना है तो एक आम का दाम 203 हो गया, तो आपको छः आम का दाम बताना है। तो छः आम का दाम कितना हो जाएगा, 203 और इंटू छः बराबर हो जाएगा अठारह और बारह, यानी बारह सौ अठारह हो जाएगा। यानी छः की वैल्यू क्या हो गई, बारह सौ अठारह, यानी बारह सौ अठारह हमारा क्या है, ओरिजिनल नंबर है। इसको हमने क्या माना था, छः को ओरिजिनल नंबर माना था, तो ओरिजिनल नंबर हमारा क्या आ गया, छः आ गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप इस तरह से कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप और छोटा कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको डायरेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट आप आंसर कर लेंगे इस मेथड से, अगर इसको समझ गए होंगे तो। देखिए यहाँ पे कैसे, इसको मैं थोड़ा सा एक बार और यहाँ पे थोड़ा सा लिख देता हूँ दो लाइन, ताकि आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे सात आम का दाम इतना है तो एक आम का दाम कितना होगा, चौदह इक्कीस बटे सात। एक आम का दाम इतना है तो छः आम का दाम निकालना है, तो एक सात और इंटू छः, एक आम का दाम और इंटू छः, यही रिजल्ट आया। यहाँ से क्या निकल गया, ओरिजिनल नंबर। तो ये देखिए इसको अगर आपको निकालना हो तो ये डायरेक्ट आप कैसे निकाल लेंगे, तो सबसे पहले क्वेश्चन में दिया हुआ है चौदह सौ इक्कीस, इसको लिखिए। ये क्या है, तो जोड़ने के बाद का नंबर है। तो अब हमको मालूम है कि सोलह से एक बटे दो परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है, एक बटे छः होता है। एक बटे क्या होता है, छः होता है। तो वैल्यू जो है छः ऊपर कर देंगे और नीचे में क्या कर देंगे, सात कर देंगे। क्या कर देंगे, एक बटे छः होता है तो छः लिखिए यहाँ पे और यहाँ पे सात लिख दीजिए, कैंसिल कीजिए इसको, तो यहाँ पे दो हो जाएगा और जीरो तीन मल्टीप्लाई कीजिएगा तो बारह सौ अठारह हो जाएगा। तो डायरेक्ट आप कर सकते हैं सेम चीज़ यहाँ पे जिसके रिजल्ट को मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो आप ऐसे भी डायरेक्ट कर सकते हैं, कई लोग ऐसे भी करते हैं। तो इस चीज़ को आप समझ गए तो आप बाद में आप खुद से ऐसे करने लगेंगे, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है कि डायरेक्ट आपको ऐसे लिखना है, आप पहले ऐसे लिखेंगे उसके बाद आप लास्ट में ऐसे लिखने लगेंगे, खुद से लिखने लगेंगे। तो ये क्वेश्चन मैंने बता दिया। एक और बेसिक क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, उसके बाद हम लोग आएंगे एक डिफरेंट से कॉन्सेप्ट पे परसेंटेज का ही, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आपने देख लिया, परसेंटेज का वीडियो मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है, तो वहाँ पे भी जाके आप देख लीजिएगा बेसिक चीज़ों को, वहाँ पे और आपको क्लियर हो जाएगी। यहाँ पे भी मैं आपको बता रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं बताते जा रहा हूँ कि जो स्टूडेंट पहली बार जुड़े हैं उनको फिर से एक बार परसेंटेज मिल जाएगा और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आगे जा करके, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन हो गया आपका, बिल्कुल आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया। अब इसके बाद मैं आपको एक और क्वेश्चन देता हूं, उसका भी कॉन्सेप्ट बताता हूं, उसके बाद हम लोग आएंगे एक कॉन्सेप्ट लेंगे और जिसको पढ़ेंगे, ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। अगर मैं एक क्वेश्चन दूं आपको कि 64 इज एडेड इन नंबर, यानी चौंसठ किसी संख्या में, किसी संख्या में जोड़ा जाता है, जोड़ा जाता है तो वह संख्या अपने ही संख्या का, अपने ही संख्या का एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत हो जाता है, तो बताएं कि संख्या क्या है। तो बताएं कि संख्या क्या है। अब इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि कोई संख्या है, उस संख्या में जब चौंसठ जोड़ा जाता है तो जोड़ने के बाद दूसरी संख्या बन जाती है, तो दूसरी संख्या अपने ही संख्या का मतलब ओरिजिनल संख्या का कितना परसेंट है, तो एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात परसेंट है। तो हमको बताना है कि ओरिजिनल संख्या क्या होगी। तो आप चाहें तो एक्स के मेथड से भी बना सकते हैं, मान सकते हैं कि ओरिजिनल संख्या एक्स है, इस एक्स में कितना जोड़ना है, चौंसठ जोड़ना है। तो जैसे हम चौंसठ जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, ये फाइनल नंबर बन जाएगा। ये कितना बन जाएगा, फाइनल नंबर बन जाएगा। और जैसे ही फाइनल नंबर बनेगा वो कितना परसेंट है, तो इतना परसेंट है किसका, तो इस संख्या का। तो इस संख्या का कितना परसेंट निकाल देंगे, एक्स का निकाल देंगे 157 से ही एक बटे सात परसेंट निकाल देंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन आपका बन जाएगा, ठीक है। तो इस मेथड से हम इस क्वेश्चन को नहीं बनाएंगे, अभी जो मैंने मेथड बताया था उसी मेथड को फॉलो करके क्वेश्चन को बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए पहले इस क्वेश्चन को समझ लीजिए। दिया हुआ है कि कोई संख्या है, कोई ओरिजिनल नंबर है, उसमें कितना जोड़ा गया, चौंसठ जोड़ा गया, तो ये क्या बन गया, तो दूसरा नंबर बन गया, फाइनल नंबर बन गया, ठीक है। इस क्वेश्चन का यही शॉर्ट फॉर्मेट है, कोई संख्या है उसमें चौंसठ जोड़ा गया, जोड़ने के बाद वो क्या बन गया, फाइनल नंबर बन गया, अंतिम संख्या बन गया। ये प्रारंभिक संख्या आती है, अंतिम संख्या। तो जोड़ने के बाद जो संख्या बन रहा है यह संख्या अपने ही संख्या का, अपने ही संख्या मतलब ओरिजिनल संख्या का कितना परसेंट है, तो एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात परसेंट। तो हमको बताना है कि यह संख्या कितनी है, ये संख्या कितनी है ये हमको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि परसेंटेज का कोई भी सवाल आए तो सबसे पहले जो परसेंटेज दिया हुआ है उस परसेंटेज को नोट कर दीजिए। तो परसेंटेज कितना दिया हुआ है, 157 से एक बटे सात परसेंट। इसका फ्रैक्शन कितना होता है, तो 100 परसेंट का फ्रैक्शन एक होगा और इसका फ्रैक्शन सात बटे चार होगा, तो सात चार ग्यारह यानी ग्यारह बटे सात हो जाएगा। तो सात का इतना परसेंट क्या होगा, ग्यारह होगा। नीचे वाले का इतना परसेंट क्या होगा, ऊपर वाला नंबर होगा। ये हमको मालूम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हमेशा हम नीचे वाले को क्या मानेंगे, ओरिजिनल नंबर। तो हमने सात को मान लिया, सात को क्या मान लिया, ओरिजिनल नंबर। अब ओरिजिनल नंबर का, ओरिजिनल नंबर का इतना परसेंट, इतना परसेंट जो भी होगा वो क्या कहलाएगा, फाइनल नंबर। तो इस ओरिजिनल नंबर का इतना परसेंट क्या है, ग्यारह है, तो ग्यारह क्या कहलाएगा, फाइनल नंबर कहलाएगा। ग्यारह क्या कहलाएगा, फाइनल नंबर कहलाएगा। इतना समझ में आपको आ गया। तब देखिए इस ओरिजिनल को फाइनल होने के लिए सात में कितना जोड़ना पड़ा, तो सात में चार जोड़ना पड़ा। दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वही सात में जोड़ना पड़ा। तो सात में कितना जोड़ना पड़ा, चार जोड़ना पड़ा। जब हमने सात में चार जोड़ा तो ये ग्यारह हो गया, इस संख्या का इतना परसेंट हो गया। तब देखिए क्वेश्चन में हमने चार जोड़ा है, क्या जोड़ा है, ओरिजिनल संख्या में चार, लेकिन रियल में क्या जोड़ा गया है, तो रियल में आपको चौंसठ जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया, चौंसठ। तो चार की वैल्यू किसके बराबर है, चौंसठ के बराबर है। एक की वैल्यू किसके बराबर है, सोलह के बराबर है। तो आपको ओरिजिनल संख्या बताना है सात, तो सात की वैल्यू क्या हो जाएगी, सात इंटू सोलह यानी एक सौ बारह हो जाएगी। तो ओरिजिनल नंबर कितना आ गया, एक सौ बारह आ गया। तो आराम से कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट के साथ कर सकते हैं। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्लियर हो रहा है कॉन्सेप्ट। अगर ये चीज़ आप समझ नहीं पाते हैं तो आगे जाके और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। हर चैप्टर में आपको मैंने बताया पाँच से छः चैप्टर्स हैं जिसमें परसेंटेज ही यूज होता है। प्रॉफिट एंड लॉस है, डिस्काउंट है, कंपाउंड इंटरेस्ट है, सिंपल इंटरेस्ट है, मिक्सचर एलिगेशन है, इस तरह के कई सारे चैप्टर्स हैं जिसमें अगर आपको परसेंटेज नहीं आता है तो वो चैप्टर आपका बेहतर नहीं हो पाएगा। आपको लगेगा कि आप समझ लिए हैं, लेकिन जितना बेहतर समझना चाहिए उतना बेहतर आपका वो चैप्टर नहीं हो पाएगा। तो इस चीज़ को आप देख लीजिए, समझ लीजिए, नोट कर लीजिए। उसके बाद मैं आपको फिर बताता हूँ, इसी पैटर्न पर एक और क्वेश्चन देता हूँ, सेम टू सेम उस क्वेश्चन को आप करके बताइए उसका आंसर क्या हो सकता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को लेते हैं और उसको आराम से फिर करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे बस मैं नंबर चेंज कर रहा हूँ। क्या चेंज कर रहा हूँ, नंबर। यहाँ पे मैं देता हूँ नौ सौ तीस। क्या देता हूँ, नौ सौ तीस किसी संख्या में जोड़ा जाता है तो वह संख्या अपने ही संख्या का, अपने ही संख्या का चार सौ चौवालीस सही चार बटे नौ प्रतिशत हो जाता है। तो बताएं कि वह संख्या क्या है, तो बताएं कि वह संख्या क्या है, आपको ये फाइंड करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को जल्दी करके बताएं, जितना फास्ट कर सकते हैं उतना फास्ट करके बताएं। सिंपल सा सवाल है, बिल्कुल सिंपल सा सवाल है। उसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना बता दिया था कि ताकि कितना भी कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्शन दिया जाए आप पे कोई फर्क ना पड़े। कुछ भी ले आके रख दिया जाए, यहाँ पे परसेंटेज कितना भी बड़ा दे दिया जाए आपको कोई फर्क ना पड़े, आप पे कोई असर ना पड़े। वो सारी चीज़ें मैंने स्टार्टिंग में आपको बता दी थी। तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं, इस चीज़ को समझ सकते हैं और कर सकते हैं। जल्दी करके बताइए कि क्या आंसर आ रहा है, ठीक है।
तो देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि शुरुआत करना है क्वेश्चन परसेंटेज का, तो जो परसेंटेज वैल्यू दिया हुआ है कोशिश हमारी होती है कि वहां से हम शुरुआत करें क्वेश्चन की। तो कितना परसेंट दिया है, 444 सही चार बटे नौ परसेंट दिया हुआ है। इसका फ्रैक्शन कितना होगा, तो 400 का 4 होगा और इसका कितना हो जाएगा, तो ग्यारह चौका चौवालीस, यानी कितना, कितना हो जाएगा इसका, ये चार बार मल्टीपल है। देखिए यहाँ पे ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट का फ्रैक्शन क्या होता है, वन बाई नाइन। तो इसका कितनी बार मल्टीपल है, चार बार, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, चार बटे नौ हो जाएगा। ठीक है, तो नौ चौका छत्तीस, चार चालीस, यानी चालीस बटे नौ। तो डायरेक्ट आप लिख सकते हैं। ये चीज़ें मैंने बता दी थी, यहाँ भी एक्सप्लेन कर दिया आपको। फर्स्ट क्लास में सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ मैंने बताया था कि आप क्वेश्चन को देखते ही डायरेक्ट ये वैल्यू लिख दें। ठीक है, तो ये हो गया आपका इतना। इसके बाद अब हमको क्या करना है, नीचे वाले को क्या मानना है, ओरिजिनल नंबर। हमने मान लिया कि 9 हमारा ओरिजिनल नंबर है। इस ओरिजिनल नंबर का इतना परसेंट जो होगा वो फाइनल नंबर कहलाएगा। तो नीचे वाले का इतना परसेंट क्या होता है, ऊपर वाला, तो ऊपर वाला क्या कहलाएगा, फाइनल नंबर कहलाएगा। तो ओरिजिनल को फाइनल होने के लिए कितना जोड़ना पड़ा, तो 31, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, 31 है। और यहाँ पे कितना जोड़ा गया, 930। तो 31 किसके बारे में बता रहा है, 930 के बारे में। तो एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, 31 से डिवाइड करेंगे तो 30 बार में कटेगा। तो एक की वैल्यू 30 है, तो किसकी वैल्यू बतानी है, ओरिजिनल नंबर की, तो 9 की वैल्यू बतानी है। तो 9 इंटू तीस बराबर दो सौ सत्तर। तो ओरिजिनल नंबर कितना हो गया, 270 हो गया। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी, ठीक है, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट था, बिल्कुल बेसिक चीज़ें थी, ये चीज़ें मैंने क्लियर कर दी। तो अभी तक परसेंटेज का मैंने बिल्कुल बेसिक क्लियर किया, कैसे परसेंटेज को आप क्वेश्चन में यूज करेंगे वो भी चीज़ें मैंने आपको दो क्वेश्चन के साथ बता दिया, ठीक है। इस चीज़ को आप समझ लीजिए, देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, उसीलिए मैंने परसेंटेज को फिर से आपको बता दिया ये, ताकि इस क्रैश कोर्स में आपको जो भी चैप्टर है वो बिल्कुल बिल्कुल फ्रेश से बताया जाएगा, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट हैं जो इसमें न्यू ऐड हुए हैं, तो वो स्टूडेंट अगर परसेंटेज को नहीं समझेंगे तो आगे मैं कई सारे चैप्टर्स लेकर के आऊँगा, discount, C I S I, profit and loss, जो भी चैप्टर लेके आऊँगा तो वो चैप्टर उनका समझ में नहीं आएगा, उनकी बेहतर नहीं हो पाएगी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है उनके लिए जो पहली बार पढ़ रहे हैं या जो पढ़ भी चुके हैं, उनकी कॉन्सेप्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपकी 100% नहीं 1000% मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा। आप इस एग्जाम नहीं किसी भी एग्जाम में 100% क्वेश्चन करेंगे, बस थोड़ा सा टाइम दीजिए, वेट कीजिए, फिर देखिए आपके साथ क्या होता है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई आपको। अब चलिए मैं एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ, उस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन करेंगे, बिल्कुल डिफरेंट सा कॉन्सेप्ट है, डिफरेंट क्वेश्चन आते हैं उस पर, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं, हर एग्जाम में उस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो उस क्वेश्चन को हम करेंगे, उसका मैं आपको कॉन्सेप्ट बता दूं, उसके बाद आते हैं उस क्वेश्चन पे।
आपकी बिहार ssc की एग्जाम चलने वाली है, होने वाली है, तो आप बिहार ssc की तैयारी में लग जाइए। 100% आप क्वेश्चन को करेंगे बिहार ssc के एग्जाम के। आपका एसआई कांस्टेबल तो हो ही रहा है, ssc की तैयारी, ntpc की तैयारी या किसी भी स्टेट एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, उसमें अगर अर्थमेटिक आता है तो 100% अर्थमेटिक का क्वेश्चन आप बनाएंगे, छोड़ नहीं पाएंगे। आप चाहेंगे भी तो नहीं छोड़ पाएंगे, आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये क्वेश्चन मुझसे बन क्यों नहीं रहा है। बस आप देखते चलिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए और आपको सारी चीज़ें साफ-साफ दिखने लगेगी। चलिए मैं एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ, उस कॉन्सेप्ट को समझिएगा, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सपोज आप मार्केट जाते हैं, ठीक है, मार्केट जाते हैं, मार्केट जाते हैं, कुछ पैसा लेके जाते हैं, ठीक है, मार्केट में आप कुछ रुपया लेकर के जाते हैं। सपोज हमने मान लिया कि 110 रुपया आप मार्केट लेके जाते हैं। कितना रुपया लेके जाते हैं? 110 रुपया लेके जाते हैं। और मार्केट में आपको कोई वस्तु खरीदना है, सपोज मान लीजिए कि आप संतरा खरीदने वाले हैं, तो संतरे का प्राइस जो है 10 रुपये पर आर्टिकल है, यानी एक संतरे का दाम कितना है? 10 रुपये है। तो आप कितना संतरा खरीद के लाएंगे? तो आप 11 संतरा खरीद के लाएंगे। कितना संतरा खरीद के लाएंगे? 11 संतरा खरीद के लाएंगे 110 रुपये में। फिर आप दूसरे दिन मार्केट जाते हैं और दूसरे दिन भी आप इतना ही रुपया लेके जाते हैं, लेकिन इस बार संतरे का दाम 10 रुपया नहीं है, अब ग्यारह रुपया, ग्यारह रुपया पर आर्टिकल हो गया है। ग्यारह रुपया क्या हो गया? पर आर्टिकल हो गया, यानी रुपया बढ़ गया। तो आप कितना संतरा खरीद के लाएंगे? तो आप 10 ही संतरा मिलेगा। कितना मिलेगा? 10 ही संतरा मिलेगा। तो ये हमारा क्या है? ये हमारा खर्च है। ये हमारा क्या है? खर्च है। खर्च मतलब क्या है? तो एक्सपेंडिचर है। ये हमारा खर्च है। और ये हमारा क्या है? तो वस्तु है। ये हमारा क्या है? वस्तु मतलब आर्टिकल है, ठीक है। और ये हमारा क्या है? तो मूल्य है। मूल्य मतलब प्राइस के बारे में बता रहा है। तो देखिए, पहले दिन भी आपका खर्च सेम था, एक्सपेंडिचर सेम था। पहले दिन भी 110 रुपये की आपने खरीदारी की थी और दूसरे दिन भी आपने कितने की खरीदारी की? 110 रुपये की खरीदारी की। यानी अगर एक्सपेंडिचर सेम हो, खर्च सेम हो, तो देखिए यहाँ पे प्राइस का रेशियो क्या है? प्राइस का रेशियो तो टेन इज टू इलेवन, दस रेशियो ग्यारह है। तो कंजम्पशन का, आर्टिकल का, यहाँ पे आर्टिकल कह सकते हैं या इसको खपत कह सकते हैं। इसको क्या कह सकते हैं आप? खपत। खपत मतलब कंजम्पशन, ठीक है। तो यहाँ पे खपत का जो अनुपात है, कंजम्पशन का जो अनुपात है, आर्टिकल का जो अनुपात है, वह क्या है? ग्यारह अनुपात दस है। इसको आप क्या कह सकते हैं? खपत कह सकते हैं, कितना आपने खपत किया वो, या इसको आप क्या कह सकते हैं? वस्तु कह सकते हैं, आर्टिकल कह सकते हैं। तो जो प्राइस का रेशियो होता है उसका उल्टा होता है कंजम्पशन का, खपत का रेशियो। कब? जब एक्सपेंडिचर सेम हो, यानी दो सिचुएशन में खर्च सेम हो तो उन दोनों सिचुएशन का जो मूल्य का अनुपात होता है उसका उल्टा, उसका उल्टा वस्तु का अनुपात होता है। उसका उल्टा किसका अनुपात होता है? वस्तु का अनुपात होता है, खपत का अनुपात होता है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके अब हम आगे क्वेश्चन करेंगे। इसको आप नोट कर लीजिए, देख लीजिए, समझ लीजिए। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सर लगाना फर्स्ट क्वेश्चन।
ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसी कॉन्सेप्ट को आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। इसी पे चार पांच क्वेश्चंस करेंगे, जितने चेंज हो सकते हैं सारे क्वेश्चंस को करेंगे इस पे, हंड्रेड परसेंट इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। अरे फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया होगा, इस क्वेश्चन को पढ़िए और इस क्वेश्चन को थोड़ा करने की ट्राई कीजिए और बताइए इसका आंसर क्या आ सकता है आपके अकॉर्डिंग। ठीक है, कॉन्सेप्ट आपको मैंने बता दिया है, तरीका मैंने आपको बता दिया है, इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि संतरे के मूल्य में बीस परसेंट की कमी होने से, होने की वजह से एक व्यक्ति दस रुपये में पाँच संतरे अधिक खरीद पाता है, तो मूल्य में कमी होने के पहले संतरे की कीमत क्या थी ये आपको बताना है। मूल्य में कमी होने से पहले संतरे की कीमत क्या थी ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा। सर क्वेश्चन में दिया हुआ कि संतरे के मूल्य में बीस परसेंट की कमी होने की वजह से अब एक व्यक्ति दस रुपये में पाँच संतरे अधिक खरीद पाता है, तो मूल्य में कमी होने से पहले एक संतरे की कीमत क्या थी ये आपको बताना है। एक संतरे की कीमत क्या थी ये आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को आप कैसे कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ कि दस रुपये में पाँच संतरे ज़्यादा खरीद पाता है, तो इसको मतलब समझिएगा पहले, यानी दस रुपये में पहले भी खरीदारी करता था और दस रुपये में अब भी खरीदारी कर रहा है। पहले भी उसके पास दस रुपये थे बाजार करने के लिए, मार्केट करने के लिए, और अभी भी उसके पास क्या है तो दस ही रुपया है। लेकिन प्राइस में, मूल्य में कमी होने की वजह से, मूल्य में क्या होने की वजह से, कमी होने की वजह से बीस परसेंट की, पहले से वह पाँच संतरे ज़्यादा खरीद पाता है उतना ही रुपया में। यानी रुपया खर्च आपका दोनों सिचुएशन में सेम है। जब खर्च सेम होगा तो जो मूल्य का अनुपात होगा उसका उल्टा क्या हो जाएगा, तो वस्तु का अनुपात हो जाएगा, खपत का अनुपात हो जाएगा। तो यही कॉन्सेप्ट है जो मैंने अभी आपको बताया था, चीज़ें बिल्कुल समझ में आ गई। तो आपको मूल्य का क्या चाहिए, अनुपात चाहिए, प्राइस का अनुपात चाहिए। तो प्राइस का अनुपात वहाँ पर दिया हुआ है कि मूल्य में कितने परसेंट की कमी होती है, बीस परसेंट की कमी होती है। तो बीस परसेंट का मतलब क्या है, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि पाँच से चार हो जाता है। मूल्य क्या हो जाता है, प्राइस पाँच से चार अनुपात हो जाता है। बीस परसेंट का मतलब ही होता है क्या, तो एक बटे पाँच, तो पाँच का बीस परसेंट एक हुआ, एक कम हो गया तो पाँच से कितना हो गया, चार हो गया। ये समझ में आपको आ गया।
तो अब प्राइस का अनुपात दिया हुआ है पाँच से चार, तो आपको आर्टिकल का अनुपात क्या होगा, तो चार से पाँच होगा, उल्टा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि खर्च हमारा सेम है, पहले भी दस रुपये की खरीदारी कर रहे थे और अभी दस रुपये की खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन मूल्य में कमी होने की वजह से पहले चार मिलता था तो अब कितना मिल रहा है, पाँच। कितना ज़्यादा मिल रहा है, एक। और इसी एक की वैल्यू वहाँ पे दी हुई है, कितने संतरे ज़्यादा मिल रहे हैं, तो पाँच संतरे ज़्यादा मिल रहे हैं। एक की वैल्यू फाइव है, एक की वैल्यू कितनी है, फाइव ऑरेंज है, ठीक है। तो एक की वैल्यू फाइव ऑरेंज है, तो पहले चार खरीद रहे थे, तो एक की वैल्यू पाँच है, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पहले कितने ऑरेंज खरीद रहे थे, तो बीस, और अब कितने ऑरेंज खरीद रहे हैं, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पच्चीस ऑरेंज मिल रहे हैं। कितने ऑरेंज मिल रहे हैं, तो अब पच्चीस ऑरेंज मिल रहे हैं। तो पहले से कितना ज़्यादा मिल रहा है, तो पाँच ज़्यादा मिल रहे हैं। समझ में आ गया क्वेश्चन। तो ये बीस ऑरेंज पहले हम दस रुपये में खरीदते थे और अब पच्चीस ऑरेंज दस रुपये में खरीद रहे हैं। तो पहले एक ऑरेंज का दाम कितना था ये हमसे पूछ रहा है, एक ऑरेंज का दाम। तो दस रुपये में बीस खरीद रहे थे, तो दस रुपये में डिवाइड कर देंगे बीस से, तो हमको मिल जाएगा एक ऑरेंज का दाम। तो रुपया है तो इसको पैसा में बदलने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, दस रुपया इंटू सौ पैसे में आ गया। अब इसको कैंसिल करेंगे तो पाँच और मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास पैसे पर ऑरेंज था। एक वस्तु का दाम कितना था, पचास पैसा था। तो ये आपको समझ में आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया होगा, यहाँ पे कोई चीज़ आपको प्रॉब्लम नहीं कर रही होगी, ठीक है। इतना समझ में आपको आ गया। तो इसके बाद चलिए हम करते हैं इसी कॉन्सेप्ट पे दूसरा क्वेश्चन करते हैं, सेकंड क्वेश्चन करते हैं। उस क्वेश्चन को आप करके बताएँ कि उसका आंसर क्या होगा। सेकेंड क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, इस क्वेश्चन को करें और बताएँ कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन को समझने में प्रॉब्लम हुआ होगा तो दोबारा से इस वीडियो को देखिएगा, बिल्कुल मैंने आराम आराम से चीज़ों को समझाया, दोबारा देखेंगे तो चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, आपको थोड़ा भी परेशान नहीं होना है। आप क्वेश्चन में दिया हुआ है कि शक्कर के मूल्य में 10% की कमी की वजह से एक व्यक्ति अब दो सौ सत्तर रुपये में एक किलोग्राम शक्कर ज़्यादा खरीद पाता है, तो शक्कर का प्रारंभिक मूल्य प्रति किलोग्राम कितना था ये आपको बताना है। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, पहले भी वो दो सौ सत्तर रुपये की खरीदारी करता था और अभी भी दो सौ सत्तर रुपये की खरीदारी कर रहा है, यानी दोनों सिचुएशन में, दोनों कंडीशन में उसका जो खर्च है वो सेम है, दो सौ सत्तर ही है, दो सौ सत्तर ही है, लेकिन मूल्य में कमी होने की वजह से अब उसको एक किलो ज़्यादा चीनी मिल रहा है। तो हमको बताना है कि प्रारंभिक मूल्य यानी पहले जो है एक किलो चीनी का दाम कितना था वो आपको बताना है। तो आप आराम से बता सकते हैं, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। देखिए दस परसेंट का मतलब क्या होता है, तो दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस, यानी दस से मूल्य कितना हो गया कमी के चलते नौ हो गया, तो ये प्राइस का अनुपात है। तो आर्टिकल का अनुपात, वस्तु का अनुपात क्या हो जाएगा, खपत का अनुपात, तो खपत का अनुपात हो जाएगा नौ अनुपात दस, यानी पहले नौ के जी खरीदता था, अब कितना खरीदेगा दस, कितना ज़्यादा खरीद रहा है एक, तो एक की वैल्यू क्या दिया हुआ है, तो एक के जी ही दिया हुआ है। एक की वैल्यू क्या दिया हुआ है, एक के जी ही। तो पहले कितना के जी खरीद रहा था, तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ के जी खरीद रहा था। नौ के जी कितने में खरीद रहा था, तो दो सौ सत्तर में। तो एक के जी का दाम क्या हो जाएगा, दो सौ सत्तर और बटे नौ, यानी तीस रुपया पर केजी चीनी का मूल्य था। कितना था, तो तीस रुपया पर केजी चीनी का मूल्य था। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, बिल्कुल आसान लग रहा होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा होगा। तो इस क्वेश्चन को आप समझ सकते हैं, कर सकते हैं। इसको एक बार नोट कर लीजिए, देख लीजिए। जो भी स्टूडेंट पहली बार पढ़ रहे हैं, ईमानदारी से, पूरा लगन से, पूरा ध्यान दे करके चीज़ों को समझिएगा और पढ़िएगा, क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। मैं चीज़ों को कनेक्ट करके ले चलता हूँ कि ताकि चैप्टर जब कंप्लीट हो जाए तो आपको लगे कि अब इस चैप्टर से आप कुछ भी कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि चैप्टर को फिर पढ़ेंगे, कहीं और पढ़ेंगे, दोबारा पढ़ेंगे, तब जाके ये क्वेश्चन बनेगा, ऐसा कभी नहीं होता है। अगर टीचर आपको पढ़ाता है उसके बाद जाके आप क्वेश्चन नहीं बनाते हैं, इसका कोई मतलब नहीं कि फिर दोबारा पढ़ेंगे तो बना पाएंगे। एक ही बार के पढ़ने से सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको इस तरह से कनेक्ट करके पढ़ाया जा रहा है कि चीज़ें आपको क्लियर हो और बिल्कुल क्लियर हो। ठीक है सर, लगाना थर्ड नंबर क्वेश्चन। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया। इस क्वेश्चन को करें और बताएं इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में दिया हुआ कि अंडे के मूल्य में 50% की वृद्धि होने पर 24 रुपये में चार अंडे कम मिलते हैं। ठीक है, तो अंडों का प्रति दर्जन वर्तमान मूल्य ज्ञात कीजिए, यानी अभी का मूल्य बताना है कि अभी एक दर्जन में एक दर्जन का मूल्य कितना है, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ है, वृद्धि हुआ है, तो वृद्धि होने से क्या होगा, अंडे कम ही मिलेंगे। अगर प्राइस बढ़ जाए तो अंडे क्या मिलेंगे, कम मिलेंगे। तो पहले से कितना कम मिल रहे हैं, तो चार अंडे कम मिल रहे हैं चौबीस रुपये में। तो हमको बताना है कि एक दर्जन अंडे का दाम कितना है अभी फिलहाल। तो इस क्वेश्चन को बनाइए। पहले भी आप चौबीस रुपये में अंडे खरीदते थे और अभी भी चौबीस रुपये में अंडे खरीद रहे हैं, लेकिन अब चौबीस रुपये में क्या हो रहा है, तो चौबीस रुपये में आपको चार अंडे कम मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ गया है। प्राइस बढ़ेगा तो मूल आर्टिकल क्या होगा, कम मिलेगा, वस्तु क्या मिलेगा, कम मिलेगा। तो दोनों सिचुएशन में क्या है, खर्च तो सेम है। चौबीस रुपये की खरीदारी पहले भी करते थे और अभी भी चौबीस रुपये की खरीदारी कर रहे हैं। तो जब आपका खर्च सेम हो तो जो मूल्य का अनुपात होगा उसका उल्टा क्या हो जाएगा, वस्तु का अनुपात। तो मूल्य का अनुपात क्या है, तो 50% की वृद्धि हो रही है। तो 50% की वृद्धि का मतलब क्या है, एक बटे दो, यानी दो रुपये की चीज़ कितने में बिक रही है, तीन रुपये में। ये प्राइस का अनुपात हो गया। तो आर्टिकल का अनुपात यानी कंजम्पशन का अनुपात क्या होगा, तो तीन से दो हो जाएगा। यानी पहले अगर हमको तीन किलो मिल रहा था, यानी तीन वस्तु मिल रहा था, तब कितना मिलेगा, दो वस्तु मिलेगा। तो वहां पे देखिए, पहले अगर तीन अंडे मिल रहे थे अब कितना मिलेंगे, दो अंडे मिलेंगे। तो कितने अंडे कम मिलेंगे, एक। लेकिन एक की वैल्यू कितना है, तो चार है। एक की वैल्यू कितना है, चार अंडे कम मिल रहे हैं। तो एक की वैल्यू चार है, तो पहले आपको कितने अंडे मिल रहे थे, तो चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए बारह, और अब कितने अंडे मिल रहे हैं, तो चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए आठ, अब मिल रहे हैं आपको आठ अंडे। तो पहले चौबीस रुपये में बारह अंडे मिलते थे, अब आठ रुपये में कितने अंडे मिल रहे, सॉरी पहले चौबीस रुपये में बारह अंडे मिल रहे थे, अब चौबीस रुपये में कितने मिल रहे हैं, आठ अंडे मिल रहे हैं। पहले से कितना कम, चार कम मिल रहे हैं। तो देखिए ये आठ अंडे कितने रुपए मिल रहे हैं, तो चौबीस रुपये मिल रहे हैं। तो एक अंडे का दाम क्या हो जाएगा, तो एक अंडे का, सॉरी चौबीस रुपये में, हाँ आठ अंडे का दाम कितना है, चौबीस रुपया। तो एक अंडे का दाम कितना हो जाएगा, आठ तिरका चौबीस, तीन रुपया हो जाएगा। एक अंडे का दाम तीन रुपया होगा, तो हमको एक दर्जन अंडे का दाम बताना है, तो बारह लेना पड़ेगा। तो बारह अंडे का दाम बारह इंटू तीन, तो बारह तीन छत्तीस रुपया पर दर्जन आपको मिलेगा अंडा। एक अंडे का दाम निकाल लिया और ये क्या हो गया, तो बारह से मल्टीप्लाई कर दिया तो बारह अंडे का दाम मिल गया। तो इस तरह से क्वेश्चन को आप आराम से बना सकते हैं, समझ के बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। एक लाइन का क्वेश्चन है, ये सारी चीज़ें आपको लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, इसको भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना आपको लिखना है और इतना लिखने के बाद बस आपको इतना लिखना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं समझाने के लिए बताता हूँ, आपको धीरे धीरे आइडिया लगने लगता होगा कि क्या चीज़ें लिखनी है और क्या चीज़ें नहीं लिखनी है। तो चीज़ों को पहले समझ लीजिए, समझना इंपॉर्टेंट है, छोटा करना आपके अपने हाथ में है। आप जितना बेहतर समझेंगे उतना छोटा कर पाएंगे। चीज़ों को आप जितना क्लियर देखेंगे उतना फास्ट चलेंगे, इस चीज़ को याद रखिएगा। किसी कमरे में अगर लाइट प्रॉपर हो तो आप जितना फास्ट चाहें दौड़ सकते हैं, उसमें लाइट कम कर दिया जाए तो आप उतना फास्ट नहीं दौड़ेंगे। जितनी कम की जाएगी लाइट उतना आपका क्या होगा, दौड़ने में डिस्टर्बेंस ज़्यादा होगा। तो चीज़ों को जितना बेहतर आप समझते हैं उतना फास्ट आप दौड़ सकते हैं। तो समझना सबसे इंपॉर्टेंट है, फास्ट तो आप जितना चाहें उतना दौड़ सकते हैं।
इसके बाद आपके सामने चार नंबर क्वेश्चन आने वाला है, उस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए उसका आंसर क्या होगा। चार नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आने वाला है, चार नंबर क्वेश्चन को करके बताएं कि उसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि चावल के मूल्य में 25% की वृद्धि होने के कारण कोई खरीदार चार सौ रुपये में चार किलो चावल कम खरीदता है। वृद्धि होगी तो कम ही खरीदेगा, कम खरीदता है तो चावल की मूल कीमत और बढ़ी हुई कीमत का अंतर बताना है प्रति किलोग्राम। तो अब हमको क्या करना है, पहले चावल का जो प्राइस था और बाद में जो चावल का प्राइस है, दोनों प्राइस का अंतर बताना है कि दोनों के प्राइस में अंतर कितने का हो गया। ठीक है, तो सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल इस क्वेश्चन को आप करें और बताएं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। आपको दिया कि चावल के मूल्य में 25% की वृद्धि होती है। आपको मालूम है कि एक्सपेंडिचर खर्च दोनों कंडीशन में सेम है। पहले भी चार सौ रुपये की खरीदारी कर रहे थे और अब भी चार सौ रुपये की खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन अब कर रहे हैं तो चार किलो चावल कम मिल रहा है। क्यों? क्योंकि पच्चीस परसेंट मूल्य में वृद्धि हो गई है, तो वृद्धि हो जाएगी तो कम ही मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे तो 25 परसेंट की वृद्धि का मतलब क्या हो गया, 25 परसेंट की वृद्धि का मतलब एक बटे चार, यानी प्राइस आपका चार से कितना हो गया, पाँच हो गया। चार से कितना बढ़ गया, एक बढ़ गया, पाँच हो गया। तो, तो कंजम्पशन यानी आर्टिकल का अनुपात क्या हो जाएगा, खपत का अनुपात क्या हो जाएगा, पाँच से चार। यानी पहले पाँच किलो खरीद रहे थे तो अब कितना खरीदेंगे, चार खरीदेंगे। कितना कम खरीदेंगे, एक। लेकिन रियल में कितना कम खरीद रहे हैं, तो चार किलो कम खरीद रहे हैं। तो एक की वैल्यू कितनी है, तो फोर के जी है। तो पाँच की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बीस के जी हो जाएगी। यानी पहले चार सौ रुपये में बीस के जी खरीदते थे, तो अब कितना के जी खरीदेंगे, तो एक की वैल्यू चार है, चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सोलह रुपया, सॉरी सोलह के जी खरीदेंगे। अब कितना के जी खरीदेंगे, सोलह के जी खरीदेंगे। तो पहले से कितना कम खरीद रहे हैं, तो चार किलो कम खरीद रहे हैं। तो पहले कितने का खरीदारी कर रहे थे, चार सौ रुपये। तो एक केजी का दाम निकालना है तो चार सौ रुपये में बीस केजी खरीद रहे हैं तो बीस से डिवाइड कर देंगे तो एक केजी का दाम आ जाएगा। तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो जीरो से जीरो चला जाएगा, तो यानी बीस रुपया पर केजी मूल्य था पहले। अब जो है चार सौ रुपया में कितना खरीद रहे हैं, सोलह, तो एक किलो का दाम निकालना है, इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे तो चार चौका सोलह और यहाँ पे फिर चार से जाएगा तो पच्चीस हो जाएगा, यानी पच्चीस रुपया पर केजी। यानी पहले एक केजी के दाम बीस रुपया था, अब एक केजी के दाम कितना हो गया, पच्चीस रुपया पर केजी हो गया। तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, तो पाँच रुपया पर केजी। दोनों के बीच का अंतर कितना है, प्राइस के मूल्य में अंतर कितना है, पाँच रुपया पर केजी। यही आपका आंसर हो गया। ये क्या हो गया, यही आपका आंसर हो गया, पाँच रुपया पर केजी।
तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गई होगी, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। एक और क्वेश्चन करके दिखा दीजिए, आज के क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा, एक और क्वेश्चन करेंगे और आज का क्लास यहीं पे कंप्लीट होगा आपका, ठीक है। तो सर एक और क्वेश्चन लगाइएगा। पांच नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, उस क्वेश्चन को देखिएगा, जाके क्वेश्चन को रिवीजन कीजिएगा। आपको मैं बताने वाला था कि तरीका कि कैसे पढ़ते हैं। अब दिवाली के बाद मैं आपको सॉरी, आप छुट्टी बिताने के बाद आपकी जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है तैयारी करेंगे किसकी, तो एग्जाम की, ठीक है। एक संडे को मैं क्लास लेकर के आऊँगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। एक संडे का मैं मोटिवेशनल क्लास लेने वाला था तो मैं अभी नहीं ले पाया हूँ, तो अब इस वीक में मैं आपका एक लूँगा क्लास, क्या तो मोटिवेशनल क्लास होगा, उसमें मैं आपको पढ़ने का प्रॉपर तरीका बताऊंगा कि आप कैसे पढ़ेंगे, कैसे आप एग्जाम की तैयारी करेंगे, कैसे आप क्या करेंगे। चलिए आपके सामने क्वेश्चन आ गया, पांच नंबर क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को करें और बताएं क्या आंसर होगा इसका। दिया हुआ है कि सेब के दाम में बीस परसेंट की कमी होने की वजह से अब तक एक व्यक्ति पचपन रुपये में दो दर्जन सेब अधिक खरीद पाता है, तो सेब का घटा हुआ मूल्य कितने रुपये दर्जन है? सेब का घटा हुआ मूल्य कितने रुपये दर्जन है, ये आपको बताना है। सेब के दाम में बीस परसेंट की कमी होने की वजह से अब तक व्यक्ति पचपन रुपये में दो दर्जन सेब अधिक खरीद पाता है, ठीक है, बीस परसेंट की कमी होने की वजह से। तो बीस परसेंट की कमी होने का मतलब क्या है? तो बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच होता है। पाँच से क्या हो गया? चार हो गया। पाँच से कितना हो गया? चार हो गया। इतना समझ में आ गया। तो ये प्राइस का अनुपात है। तो आपको खर्च का अनुपात क्या हो जाएगा, आर्टिकल का अनुपात क्या हो जाएगा, चार अनुपात पाँच हो जाएगा। कंजम्पशन का अनुपात क्या हो जाएगा, चार अनुपात पाँच, ठीक है। तब ये कितना ज़्यादा मिल रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे दो ज़्यादा मिल रहा है। पहले अगर आप चार दर्जन खरीदते थे तो आप कितना दर्जन खरीदेंगे, पाँच दर्जन खरीदेंगे। तो कितना ज़्यादा खरीदेंगे, एक दर्जन ज़्यादा खरीदेंगे। अब इस एक की वैल्यू कितनी है, तो दो दर्जन है। एक की वैल्यू कितनी है, दो दर्जन है। तो आपसे पूछ रहा है कि सेब का घटा हुआ मूल्य कितने रुपये, कितने रुपये दर्जन है, एक दर्जन का घटा हुआ मूल्य बताना है। तो देखिए यहाँ पे तो पहले आप कितना दर्जन खरीदते थे, तो एक की वैल्यू दो है तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ दर्जन खरीदते थे। अब कितना खरीद रहे हैं, तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दस दर्जन खरीद रहे हैं। तो पहले पचपन रुपया में आठ दर्जन खरीदते थे, अब मूल्य में कमी होने के चलते दस दर्जन आपको मिल रहा है। तो अभी कमी हुआ है तो एक दर्जन का प्राइस पूछ रहा है, तो पचपन रुपया में दस दर्जन खरीद रहे थे, तो पचपन में दस से डिवाइड कर देंगे तो एक दर्जन का दाम क्या आ जाएगा, पाँच दशमलव पाँच रुपया प्रति दर्जन आपका आंसर हो जाएगा। पाँच रुपया प्रति, पाँच दशमलव पाँच रुपया प्रति दर्जन हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो आज का क्लास आपका यहीं पे हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का क्लास हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं। इस क्लास को आप जाके अच्छे से देखिएगा, अच्छे से रिवीजन कीजिएगा, ठीक है। एक संडे क्लास में मैं अरेंज करूंगा आपके लिए मोटिवेशनल क्लास, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्या करेंगे तो पढ़ने के तरीका को समझेंगे कि कैसे हम लोग पढ़ते हैं, कैसे चीज़ों को तैयारी करते हैं, कैसे नोट्स बनाते हैं, क्या करते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उसमें। और किस एग्जाम की तैयारी आप कैसे करेंगे, किस तरह से कोरिलेट करेंगे सारे एग्जाम को, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। संडे किसी स्पेशल में लेकर के आऊँगा, ठीक है। उसके बाद इस चीज़ को मैं आपको क्लियर करूँगा, ठीक है। तब तक आप इस चीज़ को जितना रिवीजन कर सकते हैं, रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट है। आप एक क्वेश्चन को कम से कम चार बार पाँच बार जाके करें, समझने के बाद भी। अगर चीज़ों को आप जितनी बार करते हैं, चीज़ें उतनी बार क्लियर होती है। मैंने आपको बताया कि अगर रूम में जितना साफ आपको दिखाई देगा उतना फास्ट आप दौड़ पाएंगे। तो क्वेश्चन आपको जितना साफ समझ में आएगा, जितना साफ दिखाई देगा, उतना फास्ट आप कर पाएंगे, मन में कर लेंगे आप, चीज़ अगर आपको बिल्कुल दिखाई देने लगेगी तो। तो इस चीज़ को आप देखिएगा, समझिएगा, अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिएगा। कोई भी दिक्कत हो तो कॉमेंट में लिख के मुझे सेंड कर दीजिएगा, मैं आपके जवाब को प्रॉपर ला करके सेकेंड क्लास में दे दूंगा, ठीक है। किसी भी तरह का डाउट हो, कोई भी डाउट हो, आप मैथ्स में डाउट हो तो मैथ के क्वेश्चन को आप क्या कर सकते हैं, कमेंट में डाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का क्लास हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं। जय हिंद, जय भारत।